नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Invest Chahat चैनल पे। आज मैं आपको बताऊंगा मैं एक ही Mutual Fund में अलग-अलग डेट में SIP क्यों करता हूं, एक ही Mutual Fund में अलग-अलग डेट में SIP करने के क्या बेनिफिट है। आप वीडियो को कंप्लीट देखोगे तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो बिना देर किए हुए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पे और वीडियो स्टार्ट करते हैं। Mutual funds वाली टैब पे क्लिक करने के बाद ऊपर इन्वेस्टमेंट्स लिखा है, उस पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक किया हमारा पोर्टफोलियो ओपन हो गया। ओपन होने के बाद नीचे की तरफ जब हम स्क्रॉल करेंगे, आप नीचे देख सकते हो माई SIP लिखा है, इस पे क्लिक कर लेते हैं। माई SIP पे क्लिक करते ही ऊपर की तरफ टोटल अमाउंट आ रहा है, कितने रुपए की मंथली हम Mutual Fund में SIP कर रहे हैं वो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। प्रेजेंट टाइम में मैं तीस हजार रुपये Mutual Fund में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, वो भी अलग-अलग Mutual Fund में। अलग-अलग Mutual Fund में इन्वेस्ट करने के बावजूद मैं एक ही Mutual Fund में अलग-अलग डेट में SIP भी करता हूँ। ये इसलिए करता हूँ, किसी को भी नहीं पता होता कि मार्केट कब डाउन जाएगा। हो सकता है कल मेरी SIP की डेट हो और उसी दिन मार्केट डाउन जाए। जब मार्केट डाउन जाएगा उस समय मेरे को NAV की जो रेट है वो काफ़ी कम होगी और कम रेट पे मेरे को NAV मिलेगी। लॉन्ग टर्म में उसका अच्छा खासा बेनिफिट होगा और हमारा जो एक एवरेज है वो भी अच्छा बनता रहेगा। मान लो आप SBI के ब्लू चिप फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो, तीन SIP महीने के अंदर हजार हजार रुपए की कर रहे हो। एक SIP की डेट तीन तारीख, दूसरी तेरह तारीख और तीसरी तेईस तारीख है। तीन तारीख को उस Mutual Fund की NAV की जो प्राइस है वो दस रुपये है। तेरह तारीख को हो सकता है वो नौ रुपये हो, तेईस तारीख को हो सकता है आठ रुपये हो। तो इस प्रकार तीन बार आप एक ही Mutual Fund में इन्वेस्ट करोगे तो आपकी जो एवरेज बाइंग प्राइस होगी वो नौ रुपये के आसपास होगी और लॉन्ग टर्म में आपको उसका काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा। मार्केट को अभी तक कोई ट्रैक नहीं कर पाया किस दिन मार्केट डाउन जाएगा, इसलिए मैं महीने के अंदर अलग-अलग डेट में SIP करता हूं। किसी भी दिन मार्केट डाउन जाए मेरी SIP की डेट जरूर रहती है। हो सकता है एक दो दिन आगे पीछे रहे, लेकिन SIP की डेट जरूर रहती है। ऐसा करना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करोगे तो इसका आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। अभी अपन देखते हैं कौन-कौन से Mutual Fund में कितने रुपए की SIP मैं कर रहा हूँ। पहले अपन डेट वाइज SIP देख लेते हैं, फिर फंड वाइज भी आपको दिखाऊंगा।
आप देख सकते हो 6 सितंबर से हमारी पहली एसआईपी स्टार्ट होती है। केनरा रुबेको स्मॉल कैप फंड है, इस फंड में दो हज़ार रुपये की एक एसआईपी 6 सितंबर को कंप्लीट होगी। Next SIP PGIM India small cap fund है, 6 सितंबर को। इस एसआईपी को हमने अभी स्किप किया है। आप Mutual Fund में एसआईपी को स्किप भी कर सकते हो, कैंसिल भी कर सकते हो, फिर से स्टार्ट भी कर सकते हो। काफ़ी सारे फीचर्स ग्रो एप्लीकेशन के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, उनका आप बेनिफिट लेते रहिए और कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते रहिए। नेक्स्ट जो एसआईपी है वो है क्वांट स्मॉल कैप फंड। इस फंड में 12 सितंबर को दो हज़ार रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट होनी है। उसके बाद next SIP Canara Robeco small cap fund है, इस फंड में 16 सितंबर को चार हज़ार रुपये की एक एसआईपी है। अगली SIP PGIM India small cap fund, इस फंड में 16 सितंबर को हज़ार रुपये की एक एसआईपी है। एसआईपी डेट वाले दिन अगर हॉलीडे रहता है तो नेक्स्ट डे अपनी एसआईपी की डेट होगी। नेक्स्ट डे आपके अकाउंट से अमाउंट डिडक्ट होगा और Mutual Fund में इन्वेस्ट होगा। कंटिन्यू दो दिन हॉलीडे आता है तो हॉलीडे के नेक्स्ट दिन आपकी एसआईपी डेट रहेगी। अगर हॉलीडे वाले दिन आपकी एसआईपी की डेट है तो वो जो एसआईपी है वो नेक्स्ट वर्किंग डे में कंप्लीट होगी। नेक्स्ट वर्किंग डे में आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट होगा और Mutual Fund में इन्वेस्ट होगा। 16 सितंबर को एक्सिस स्मॉल कैप फंड के अंदर दो हज़ार रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट होनी है। इसके बाद Nippon India small cap fund है, इस फंड में 19 सितंबर को हज़ार रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट होनी है। फिर से PGIM India small cap fund के अंदर 23 सितंबर को एक हज़ार रुपये की एसआईपी कंप्लीट होनी है। 23 सितंबर को क्वांट स्मॉल कैप फंड के अंदर छह हज़ार पचास रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट होनी है। ये जो एसआईपी की डेट है, पिछली वाली एसआईपी कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट एसआईपी की डेट आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाती है। अभी अपन देखते हैं फंड वाइज कौन से फंड में कितने रुपए की एसआईपी हम Mutual Fund में कर रहे हैं। ऊपर की तरफ ड्यू डेट के बराबर में आप देख सकते हो फंड नेम है, इस पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करते ही एक फंड में कितनी एसआईपी चल रही है वो आपको स्क्रीन पे दिखाई देगी। सबसे ऊपर एक्सिस स्मॉल कैप फंड आया है। इस फंड के अंदर आप देख सकते हो दो हज़ार रुपये की एसआईपी 16 सितंबर को और फिर दो हज़ार रुपये की एसआईपी 26 अगस्त को दिखाई दे रहा है। अभी ये एसआईपी चल रही है, जैसे ये एसआईपी कंप्लीट होगी नेक्स्ट डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी।
सेकंड जो Mutual Fund है केनरा रुबेको स्मॉल कैप फंड, इस फंड में 6 सितंबर को दो हज़ार रुपये की एक SIP, Canara Robeco small cap fund के अंदर तीन हज़ार रुपये की एसआईपी इन प्रोग्रेस है, इस वजह से यहाँ पे 26 अगस्त लिखा है। जैसे ही ये एसआईपी कंप्लीट होगी नेक्स्ट डेट यहाँ पे दिखाई देने लगेगी। केनरा रुबेको स्मॉल कैप फंड के अंदर ही चार हज़ार रुपये की एक एसआईपी 16 सितंबर को भी कंप्लीट होगी। Nippon India small cap fund के अंदर 19 सितंबर को हज़ार रुपये की एक SIP, PGIM India small cap fund के अंदर हज़ार रुपये की एक एसआईपी 16 सितंबर को, फिर से 23 सितंबर को हज़ार रुपये की एक एसआईपी, और पहले आपने देखा होगा 6 सितंबर को भी PGIM India small cap fund के अंदर हज़ार रुपये की एक एसआईपी है। इसके बाद आप देख सकते हो क्वांट स्मॉल कैप फंड है, इस फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपये की एक एसआईपी 27 तारीख को और दो हज़ार रुपये की एक एसआईपी 12 तारीख को, और तीसरी एसआईपी छः हज़ार रुपये की 23 सितंबर को कंप्लीट होने वाली है। जैसे ही एसआईपी कंप्लीट होगी, एसआईपी के सामने नेक्स्ट जो ड्यू डेट है वो आपको दिखाई देने लगेगी। पांच Mutual Fund में मैं तीस हज़ार रुपये महीने के इन्वेस्ट कर रहा हूँ। ये जो पांच Mutual Fund है ये सब स्मॉल कैप है। मैं अपना जो एसआईपी अमाउंट है वो स्मॉल कैप Mutual Fund के अंदर ही इन्वेस्ट कर रहा हूँ। पांचों mutual fund small cap category के हैं। इसको देख के आपको ये लग रहा होगा पूरा पैसा स्मॉल कैप Mutual Fund में ही क्यों इन्वेस्ट कर रहे हो। मेरा जो टारगेट है वो लॉन्ग टर्म का है। मैं पंद्रह साल से अधिक समय के लिए इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, इसलिए मैं अपने पोर्टफोलियो में सभी mutual fund small cap category के ले रखे हैं। आप Mutual Fund में तीन साल, पाँच साल या सात साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप मिड कैप और लार्ज कैप Mutual Fund को प्रेफर कर सकते हो। आपको अपनी रिस्क को ध्यान में रखते हुए Mutual Fund का चयन करना चाहिए। हो सकता है आज आप Mutual Fund में इन्वेस्ट कर रहे हो, पाँच साल बाद आपको पैसे की रिक्वायरमेंट हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको लार्ज कैप या मिड कैप Mutual Fund में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। स्मॉल कैप Mutual Fund में ऐसी कंडीशन में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। आपको पंद्रह साल से अधिक समय के लिए Mutual Fund में इन्वेस्ट करना है, तभी आप स्मॉल कैप Mutual Fund को प्रेफर कर सकते हो। पाँच साल भी कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट कर लोगे तो आपकी जो रिस्क है वो मिनिमाइज होती रहेगी और आपको अच्छा रिटर्न भी देखने को मिलेगा। कभी कभार मार्केट हो सकता है दो महीने, छः महीने या बारह महीने के लिए डाउन चला जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा रिटर्न Mutual Fund जरूर देता है। अभी अपन देखते हैं एक Mutual Fund में अलग-अलग डेट में एसआईपी करने का क्या फ़ायदा है। इन्वेस्टमेंट वाली टैब पे क्लिक करने के बाद quant small cap mutual fund को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद नीचे की तरफ जब अपन ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखेंगे तो आप देख सकते हो 23 अगस्त 2024 को छः हज़ार रुपये की एक SIP quant small cap fund के अंदर कंप्लीट हुई है। तेईस अगस्त को क्वांट स्मॉल कैप फंड की जो नेव है वो तीन सौ रुपये की है। Quant small cap mutual fund की जो बाइंग प्राइस है वो तीन सौ रुपये की है। छः हज़ार रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट हुई और हमें बीस यूनिट अलॉट हुए। इससे पहले 12 अगस्त 2024 को दो हज़ार रुपये की एक SIP quant small cap fund के अंदर कंप्लीट हुई। उस समय quant small cap mutual fund की जो नेव की प्राइस है वो दो सौ नब्बे रुपये है। दो सौ नब्बे रुपये की नेव प्राइस से हमें टोटल छः यूनिट प्राप्त हुए। 12 अगस्त को quant small cap mutual fund की जो नेव है वो दो सौ नब्बे रुपये है और 23 अगस्त को जो नेव की प्राइस है वो 300 है। तो 12 अगस्त को हमें कम रेट पे नेव मिली है। हमारी जो बाइंग प्राइस है वो काफ़ी कम है और 23 अगस्त को हमारी बाइंग प्राइस अधिक है। 29 जुलाई को क्वांट स्मॉल कैप फंड की जो नेव है उसकी प्राइस दो सौ सत्तानवे रुपये है और पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी कंप्लीट होने पे हमें 16 यूनिट अलॉट हुए हैं। अभी अपन जुलाई महीने के अंदर जो एसआईपी कंप्लीट हुई है उसको देखते हैं। 29 जुलाई को quant small cap mutual fund की जो नेव है वो दो सौ सत्तानवे रुपये है। तेईस जुलाई को दो सौ अट्ठासी रुपये है। बारह जुलाई को दो सौ पचानवे रुपये है। बारह जुलाई को दो हज़ार रुपये की एक एसआईपी कंप्लीट होने पे दो सौ पचानवे रुपये की रेट से हमें छः यूनिट अलॉट हुए। उसके बाद तेईस जुलाई को पाँच हज़ार पाँच सौ की एसआईपी पे दो सौ अट्ठासी रुपये की नेव से हमें उन्नीस यूनिट अलॉट हुए हैं। बारह जुलाई से तेईस जुलाई के बीच आप देख सकते हो दो सौ पचानवे रुपये की जो नेव प्राइस है वो दो सौ अट्ठासी रुपये पे आ गई। इस दिन हमारी एसआईपी की डेट थी, इस वजह से हमें कम प्राइस पे नेव अलॉट हुई है। एक ही Mutual Fund में अलग अलग डेट में एसआईपी करके आप मार्केट डाउन जाने का बेनिफिट ले सकते हो। जब भी मार्केट वोलेटाइल होता है उस समय आपकी एसआईपी की डेट रहेगी तो आपको कम प्राइस पे नेव अलॉट होंगे। लॉन्ग टर्म में उसका आपको अच्छा खासा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार आप मार्केट डाउन जाने का फायदा उठा सकते हो। अलग अलग डेट में एसआईपी करने से आपकी जो रिस्क है वो भी मिनिमाइज होती है, ऐसा मेरा पर्सनली मानना है। मैं Mutual Fund में पिछले छः साल से इन्वेस्ट कर रहा हूँ। Mutual Fund में आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो लॉन्ग टर्म में आपकी अच्छी वेल्थ जरूर बनेगी। आप कंटिन्यू एसआईपी के द्वारा या जब भी मार्केट डाउन जाता है तब आप लमसम इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करके आप अच्छी वेल्थ बना सकते हो। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाया गया है। आप किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लें या खुद रिसर्च करके अपना पैसा इन्वेस्ट करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।